हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Ultra Classes पर आप सभी का स्वागत है। और आज की क्लास में हम 3D mensuration शुरू करने जा रहे हैं। हमारा पहला टॉपिक होगा cuboid. तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इससे पीछे की वीडियो जिसमें मैंने 2D mensuration की काफ़ी क्लासेस ली हैं उन्हें भी ज़रूर देख लें। और आने वाले सभी एग्जाम में आपको यहाँ से एक से दो क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखें। तो हमारा फर्स्ट टॉपिक है भाई cuboid, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, घनाभ बोलते हैं भाई। तो ये इसकी लंबाई होती है भाई, जिसे हम एल से डिनोट करते हैं, ठीक है। ये इसकी चौड़ाई होती है भाई, जिसको आप बी से डिनोट करते हैं। और ये वाली चीज़ इसकी क्या हुई, हाइट होगी भाई, जिसे हम एच से डिनोट करते हैं, ठीक है। इतना आप सभी को पता होगा। और अगर आप इसका Area की बात करें, covered surface area, covered surface area कितना होता है भाई इसका, टू इंटू में एल प्लस में बी इंटू में एच, ठीक है। दो गुणा में लंबाई प्लस चौड़ाई गुणा में ऊंचाई। कवर surface area में क्या आता है, इसका चारों तरफ का Area आता है भाई, ऊपर का यानी टॉप का और बॉटम यानी कि नीचे का Area हम इसमें क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। अगर बात करें Total surface area की, Total surface area में हम क्या करेंगे, जो ऊपर वाला Area है और जो नीचे बॉटम वाला Area उसको और ऐड कर लेंगे। उसका formula होता है टू इंटू में एल बी प्लस में बी एच पचास प्लस में एच एल, ठीक है। Total surface area यानी कि संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। अगर बात करें इसके Volume की, यानी कि आयतन कितना होता है भाई इसका, एल इंटू में बी इंटू में एच, यानी लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। ये बेसिक सी बातें हैं, आप सभी को पता होगा। और इन पे बेस्ड अगर आप लोगों से डायरेक्ट कोई क्वेश्चन आता है तो मैं ये मानकर चलूँगा कि आप लोग कर लेंगे, क्योंकि सिर्फ वैल्यू पुट करनी है तो आप वो क्वेश्चन अपने आप से कर सकते हैं। तो इससे जो अच्छे लेवल के क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आप लोगों को आज इस क्लास में करवाऊंगा। इसके अलावा और आपको क्या पता होना चाहिए भाई, फेस कितने होते हैं भाई इसके। फेस का मतलब होता है जैसे ये वाला एक फेस है, ठीक है, एक ये वाला फेस है, एक ऊपर वाला है, तो टोटल कितने फेस होते हैं, छः फेस होते हैं, ठीक है। और एड्स कितनी होती है भाई, किनारे, ठीक है, एड्स किनारे बोलते हैं भाई, जो ये यहाँ से लेके यहाँ तक का हिस्सा है भाई, यहाँ से ये हो गया, ये इसको बोलते हैं किनारा। तो किनारे कितने होते हैं भाई, बारह किनारे होते हैं। और कोने, ठीक है, जिन्हें क्या बोलते हैं, वर्टेक्स, यानी कि कोने।
वो कितने होते हैं अभी? वो आप लोगों के आठ होते हैं। कभी कभार ये भी आप लोगों से पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, फेस यानी कि फलक कितने होते हैं अभी आप लोगों के? छह होते हैं, ठीक है। जैसे एक ही आगे का हो गया, एक इसके पीछे का दो, एक ऊपर का तीन, एक नीचे का चार, एक इस साइड वाला पाँच और एक इस साइड वाला छः, ठीक है। उसके बाद एड्स कितने होते हैं? बारह होते हैं। ये यहाँ से लेके यहाँ तक का ये एक एड्स है, एक दो तीन चार, ठीक है। उसके बाद पाँच छः सात आठ, उसके बाद नौ दस ग्यारह और बारह, बारह एड्स होते हैं। और कोने कितने होते हैं? आठ होते हैं। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक आठ, कोने कितने होते हैं? आठ। अब ये आप लोगों को क्यों बताया भाई, एक बार एसएससी ने यूलर्स formula पूछ लिया था आप लोगों से, यूलर्स formula. उन्होंने क्या पूछा था, अगर जैसे मैं इसको वी से डिनोट करता हूं, इसको ई से डिनोट करता हूं और इसको एफ से डिनोट करता हूं, तो यूलर्स formula क्या कहता है, कोई भी अगर आकृति है यानी कि वर्टेक्स प्लस में फलक माइनस के एड्स, अगर ये आप लोग निकाल लोगे तो ये हमेशा टू आएगा। उन्होंने सिर्फ इतना दे दिया था कि वर्टेक्स प्लस में फेस माइनस के एड्स कितना होगा, ये पूछा था, तो ये हमेशा कितना होगा, दो। ये आप लोगों को ध्यान रखना, हो सकता है दोबारा किसी एग्जाम में पूछ लिया। तो फर्स्ट क्वेश्चन है भाई और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी घनाभ के तीन सम्मुख यानी कि एडजेसेंट फलकों का क्षेत्रफल क्रमशः एक्स वाई और जेड है, तो उस घनाभ का आयतन ज्ञात कीजिए। एसएससी का पूछा गया क्वेश्चन है, सी कैट में भी पूछा जा चुका है भाई। और ऑप्शन आप लोगों के क्या थे, एक्स वाई जेड या X plus Y plus Z, X Y Z का स्क्वायर या फिर एक्स वाई जेड का अंडर रूट। तो आप लोगों को ये बताना था भाई, जैसे तीन सम्मुख यानी कि एडजेसेंट फलक क्या हो गया, जैसे ये वाला हो गया सामने वाला, ये एक साइड वाला हो गया और एक ये ऊपर वाला हो गया, यानी तीन फलक जो आपस में लगे हुए हैं उनका Area कितना है, एक्स वाई और जेड है। तो इसका आंसर तो ये आएगा भाई, और कैसे आएगा वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ भाई। देखो Volume क्या होती है भाई घनाभ की, लंबाई गुणा में चौड़ाई गुणा में ऊंचाई, यानी कि एल बी एच, ठीक है, यही होती है। और अगर मैं इस सामने वाले फेस का Area निकाल लूंगा, लंबाई गुणा ऊंचाई होगा भाई, यानी कि x की वैल्यू कितनी होगी, L into में h होगी। इस साइड वाले फेस का निकाल लूंगा तो कितना होगा, h into में b, ठीक है, यानी कि y की वैल्यू कितनी होगी, h into में b होगी। और ऊपर वाले फेस का निकाल लूंगा तो ये भी L होगी और ये कितनी होगी, B होगी। तो यानी कि Z की वैल्यू कितनी आ जाएगी, लंबाई गुणा चौड़ाई आ जाएगी। अगर मैं अब इन तीनों इक्वेशन की गुणा करता हूं तो x, y और z कितना आ जाएगा अभी, एल गुणा में एल कितना हो जाएगा, एल स्क्वायर, बी गुणा बी कितना हो जाएगा, बी स्क्वायर, और एच गुणा में एच कितना हो जाएगा, एच स्क्वायर, यानी कि एल बी एच, और इसका मैंने पूरा क्या कर दिया, होल स्क्वायर। ये किसकी वैल्यू आई है, एक्स वाई जेड की। और हमें क्या चाहिए, Volume चाहिए, जो कितना होता है, एल बी एच होता है। तो एल बी एच करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका रूट करना पड़ेगा, तभी तो रूट से ये कट जाएगा और ये क्या आ जाएगी, Volume. यानी कि Volume क्या होगी फिर आप लोगों की, एक्स वाई जेड, और उसका क्या करना पड़ा था हमें, रूट। तो Volume क्या होगी, तीनों एडजेसेंट जो फलक हैं उनके क्षेत्रफल की गुणा और उसका रूट कर देंगे तो अपना क्या आ जाएगा, Volume आ जाएगा। ठीक है, तो आप लोगों का डी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। किसी घनाभ की लंबाई, चौड़ाई व ऊंचाई का जोड़ 28 सेंटीमीटर है तथा उसका विकर्ण 17 सेंटीमीटर है, तो घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। स्टार्टिंग में मैंने शायद आपको विकर्ण का फॉर्मूला नहीं बताया। भाई विकर्ण क्या होता है, इस वाले कोने से अगर हम इस वाले कोने को मिलाते हैं तो ये वाली लाइन क्या कहलाती है, विकर्ण कहलाती है। और विकर्ण कितना होता है भाई, घनाभ का विकर्ण होता है लंबाई का स्क्वायर प्लस में चौड़ाई का स्क्वायर प्लस में ऊंचाई का स्क्वायर का रूट, यानी कि L square plus B square plus H square का रूट होता है। अब विकर्ण अपने को दे रखा है उन्होंने कितना, 17 सेंटीमीटर, यानी कि 17 बराबर है root of L square plus B square plus H square के। ठीक है, और अपने को दे रखा है लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस ऊंचाई, ये कितनी है, ये 28 सेंटीमीटर दे रखी है। और हमें निकालना क्या है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी Total surface area. और Total surface area क्या होता है घनाभ का, टू इंटू में एल बी, बी एच और एच एल। ठीक है, ये होता है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब देखो इससे ये कैसे निकल सकता है, तो आपने a plus B plus C का स्क्वायर सुना होगा, तो मैंने दोनों साइड स्क्वायर कर दिया, ये क्या आ जाएगा, ये सात सौ चौरासी आ जाएगा अभी। ठीक है, और ये कितना आ जाएगा भाई, L square plus B square plus H square, और प्लस में क्या आता है, A square B square plus C square plus में दो ए बी, दो बी सी, दो सी ए, दो कॉमन ले लेंगे तो ये क्या बचेगा, एल प्लस में बी, बी प्लस में एच और एच प्लस में एल। ठीक है, तो सेम यही चीज़ बच जाएगी और इसी की हमें वैल्यू निकालनी है और हमें इसकी वैल्यू पता है। अगर इसका रूट 17 के बराबर है, मैं दोनों साइड स्क्वायर करूंगा तो इसका रूट हट जाएगा और 17 का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। 17 का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ नवासी होता है। तो इसकी जगह हम क्या रख सकते हैं, दो सौ नवासी रख सकते हैं। दो सौ नवासी इस साइड प्लस का है, इस साइड आएगा तो किस चीज का हो जाएगा, माइनस का, तो यानी कि माइनस के दो सौ नवासी।
ये आप लोगों का आंसर आ जाएगा। इसमें से ये माइनस कर लें, चौदह में से नौ गए पाँच, सात में से आठ गए कितना रह गया नौ, और छः में से दो गए चार, ये चार सौ पचानवे सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आ जाएगा, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है भाई, सी ऑप्शन आप लोगों का ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, वैसे ही क्वेश्चन है, एक बार खुद से ट्राई जरूर करके देखें। किसी घनाभ की लंबाई, चौड़ाई व ऊंचाई का जोड़ चौदह सेंटीमीटर है तो उसका विकर्ण क्या होगा यदि घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर है। इस बार उसने विकर्ण पूछ लिया, Total surface area हमें दे दिया। पिछली बार उसने क्या दे दिया था, विकर्ण दे दिया था और Total surface area अपने से पूछ लिया था। तो कोई दिक्कत नहीं, अभी हमें पता है एल प्लस में बी प्लस में एच कितना अपना चौदह है। और उसके बाद Total surface area हमें पता है, यानी टू इंटू में एल बी प्लस में बी एच प्लस में एच एल, ये कितना दे रखा है भाई इसने, छियानवे सेंटीमीटर दे रखा है। हमें निकालना है क्या, विकर्ण। विकर्ण के लिए यानी कि हमें पता होना चाहिए एल स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में एच स्क्वायर। तो ये कहाँ से आएगा, ये तभी आएगा जब हम इसका क्या कर देंगे, स्क्वायर। तो मैंने कर दिया स्क्वायर बोथ साइड, लिखने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ वैसे लिख रहा हूँ आप लोगों को समझाने। जब स्क्वायर बोथ साइड करेंगे तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा और इस साइड इसका स्क्वायर हो जाएगा। इसका स्क्वायर खोलोगे तो क्या आ जाएगा, एल स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में एच स्क्वायर प्लस में यही चीज आ जाएगी दो इंटू में एल बी बी एच और एच एल, जिसकी वैल्यू कितनी है नाइन्टी सिक्स है, यानी कि छियानवे है। और चौदह का स्क्वायर करोगे तो यहाँ चौदह का स्क्वायर कितना आ जाएगा, एक सौ छियानवे। छियानवे इस साइड प्लस का, उस साइड जाके किस चीज़ का हो जाएगा, माइनस के। तो एल स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में एच स्क्वायर आप लोगों का कितना आ जाएगा, एक सौ छियानवे में से छियानवे घटाओगे तो कितना आ जाएगा, सौ। ठीक है, लेकिन विकर्ण तो क्या होता है भाई अपना, विकर्ण अगर हम निकालते हैं तो क्या होता है, वो होता है L square plus B square plus में एच स्क्वायर का रूट होता है। तो हमें रूट चाहिए इसका, तो हम दोनों साइड क्या कर देंगे, रूट कर देंगे। और सौ का रूट कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, दस सेंटीमीटर। कौन सा ऑप्शन है, ए ऑप्शन आप लोगों का क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कैट में भी आया है, cgl में भी आया है, chsl में भी आया है और सीपीओ में भी आया है। और आगे जितने भी एग्जाम होंगे आप लोगों के, रेलवे के, हरियाणा का कोई एग्जाम है, cet है या htet है, उन सभी में भी ये देखने को आपको जरूर मिल सकता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखें, पचास सेंटीमीटर इंटू चालीस सेंटीमीटर इंटू तीस सेंटीमीटर विमाओं वाले घनाभ को तीन कट द्वारा आठ समान घनाभों में काटा गया है, तो सभी भागों का कुल Total surface area क्या होगा। पहली बात तो है कि वो तीन कट कैसे लगाए जाएंगे जिससे कि ये आठ भागों में बंट जाए। तो वो कट कैसे लगेंगे भाई, एक लगेगा इसके लंबाई के अनुरूप, यानी कि इस प्रकार से हम इसको काट दें।
ताकि आपको ठीक से आए समझ में, इसलिए मैं आपको काट के दिखा देता हूँ भाई। ठीक है, तो ये एक लंबाई इसकी लंबाई पे लग गया, एक लगेगा इसकी ऊंचाई पे। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा भाई आप लोगों को, ये थोड़ा सा इमेजिनेशन कर लेना कि कैसे कट लगा है ये। ठीक है, मैं इसको यहाँ से एच से हटा रहा हूँ भाई। ठीक है, एक बार ऐसे हाफ कर दिया, एक बार ऐसे हाफ कर दिया और एक बार इसकी चौड़ाई को हाफ कर देंगे भाई। तो ये टोटल कितने भागों में बंट जाएगा भाई? आठ समान भागों में बंट जाएगा। और वो आठों भी क्या बनेंगे भाई? गनाब ही बनेंगे। ठीक है, इस प्रकार से थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है आप लोगों के लिए हो, लेकिन ये क्या है, एक इस प्रकार से, एक ऐसे और एक ऐसे लगाए गए हैं, तो ये आठ भाग बन जाएंगे भाई आप लोगों के। ठीक है, और इनका आप लोगों को सरफेस Area निकालना है। तो जो एक भाग बनेगा आप लोगों के लिए क्या तरीका है निकालने का, जो एक भाग बनेगा भाई, आठ पार्ट हो गए, उनमें से मैं एक पार्ट ले रहा हूं, उसकी विमाएं क्या होंगी, यानी कि उसकी भुजाएं क्या होंगी, एल बी और एच क्या होंगे, तो वो क्या हो जाएंगे, इस वाले के हाफ हो जाएंगे भाई। इस वाले के हाफ यानी कि लंबाई पचास से कितनी रह जाएगी, पच्चीस, ये कितनी हो चालीस बटे दो, यानी कि ये कितनी रह जाएगी बीस, और ये तीस बटे दो, ये कितनी रह जाएगी पंद्रह। ये किसकी आई है, ये उन आठों में से किसी एक की आई है। आप इसका Total surface area निकाल ले और गुणा में आठ कर देंगे तो आपका Total surface area आ जाएगा। तो इसका Total surface area मैं एक का निकाल रहा हूं पहले, तो दो गुणा में पच्चीस गुणा में बीस, पच्चीस दूनी पचास, यानी कितना हो जाएगा पाँच सौ प्लस में, फिर बीस गुणा में पंद्रह, पंद्रह दूनी कितना हो जाएगा तीस, यानी ये कितना हो जाएगा तीन सौ, और फिर पच्चीस गुणा में पंद्रह, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, ऐसा लगे कितने बारह, पच्चीस और बारह कितना हो जाएगा सैंतीस। इनको जोड़ लो भाई, तो ये कितना हो जाएगा आठ सौ, आठ सौ और तीन सौ कितना हो जाएगा ग्यारह सौ पचहत्तर, यानी दो गुणा में ग्यारह सौ पचहत्तर हो जाएगा भाई। इसको गुणा कर लें आप लोग, दो पंजे दस, दो सत्ते चौदह और एक पंद्रह, दो और एक तीन, दो एकम दो। ये किस कितने पार्ट का आ गया, एक पार्ट का। हमें कितने पार्टों का बताना है अभी, टोटल कितने पार्ट हुए थे आठ, तो इसके गुणा में आठ कर दो। ठीक है, अब आप लोग या तो इसमें डिजिटल सम लगा सकते हैं, डिजिटल सम जिनको नहीं पता वो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उससे क्या होता है कि आपको ज़्यादा बड़ी गुणा भाग करने की ज़रूरत नहीं होती, ऑप्शन की हेल्प से आप उसको कर सकते हैं। अगर ऑप्शन नहीं दिए हैं या डिजिटल सम मैच होता है किसी ऑप्शन का तो आप गुणा भी कर सकते हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं है। जीरो, आठ पंजे चालीस, आठ तीन चौबीस और चार अट्ठाईस, ऐसा लगे दो, आठ दूनी सोलह और दो अठारह।
तो Total surface area कितना आ जाएगा, 18,800 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा आठों भागों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों ने पहले भी किए होंगे और ये क्वेश्चन एग्जाम में आते रहेंगे भाई, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। एक आयताकार शीट का आकार 20 सेंटीमीटर इंटू में 14 सेंटीमीटर है। शीट से 2 सेंटीमीटर गहराई वाला बड़े से बड़ा पानी का टैंक बनाया गया, टैंक का आयतन ज्ञात करें भाई। अब बड़े से बड़ा अगर आप लोगों को इस शीट से कोई बनाना है तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, जितनी भी गहराई का आप लोगों को बनाना है उतनी गहराई का, यानी कि उतनी भुजा वाला वर्ग काट लो भाई इसके चारों साइड से। 2 सेंटीमीटर का चाहिए तो हम 2 सेंटीमीटर गहराई चाहिए तो 2 सेंटीमीटर वाला वर्ग काट लेंगे भाई, जिसकी ये भुजा भी 2 है ये भी 2 है चारों साइड से, ठीक है। ये हमने काट लिए 2-2 सेंटीमीटर वाले। अब क्या करेंगे, जो ये बीच का पार्ट हो गया इसको खड़ा करके वेल्ड कर देंगे तो ये क्या होगा, एक टैंक बन जाएगा। तो इसका आयतन क्या होगा भाई, तो देखो ये तो हिस्सा कट गया, इतना इतना हिस्सा कट गया इसका, और बाकी को क्या करते हैं हम ऐसे फोल्ड करके और खड़ा कर देते हैं भाई। और तो इसका आयतन बताना है, तो इसकी भुजा कितनी, देखो इससे आगे वाला पार्ट तो हम क्या करेंगे फोल्ड करेंगे, तो भुजा कहाँ तक की रहेगी, यहाँ तक की रहेगी। टोटल कितनी थी, 20 थी जब ये यहाँ तक की थी। 2 इस साइड से माइनस होगी, 2 इस साइड से माइनस होगी, तो बीच में कितनी रहेगी भुजा अब इसकी, 16। सेम इस साइड में क्या होगा, टोटल कितनी थी, 14 थी, 2 इस साइड से कम होगी, 2 इस साइड से कम होगी, तो अब कितनी रहेगी, 10 रहेगी। और जो फोल्ड होने के बाद इसकी ऊंचाई बनेगी, अगर हमने इसको इस प्रकार से फोल्ड कर लिया, ठीक है, ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा भाई, बस समझाने के लिए बनाया है भाई, ठीक है, ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है मेरी, ठीक है। तो ये इस प्रकार से बन गया भाई, और इसकी ऊंचाई कितनी हो जाएगी, 2 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई आ जाएगी। तो आप लोगों को कुछ नहीं करना होता, जो लंबाई दे रखी है, चौड़ाई दे रखी है, लंबाई माइनस के 2 इंटू में जितनी भी भुजा का वो काटा है भाई, आप लोगों ने स्क्वायर काटा है, जैसे 2 सेंटीमीटर वाला काटा है हमने, तो सेम यहाँ पर, तो ये कितनी लंबाई कितनी थी, 20 थी, और चौड़ाई कितनी थी, 14। 20 माइनस के 4 कितना की रहेगी लंबाई अब इसकी, 16 सेंटीमीटर, और ये 14 माइनस 4 कितनी रहेगी, दस सेंटीमीटर, सॉरी चौदह में से चार गए दस सेंटीमीटर। और ऊंचाई कितनी होगी, जितनी भी साइड का हमने स्क्वायर काटा है दो सेंटीमीटर। तो आयतन क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, यानी कि सोलह गुणा में दस गुणा में दो, सोलह दूनी बत्तीस और बत्तीस दाएं तीन सौ बीस। तो यानी कि आयतन कितना आ जाएगा, तीन सौ बीस सेंटीमीटर क्यूब। आयतन हमेशा क्यूब में होता है और Area हमेशा आप लोगों का स्क्वायर में होता है, ठीक है। तो आयतन कितना आ जाएगा, तीन सौ बीस सेंटीमीटर। तो आज की इस वीडियो हमने cuboid यानी घनाभ के सभी कंसेप्ट को समझा है भाई, और उससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए। उम्मीद है आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम ऐसे ही घन यानी कि क्यूब और अन्य जो ज्योमेट्रिकल फिगर हैं आप लोगों का, बेलन है, शंकु है, वो सभी समझेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। जय हिंद।